Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों यहां पर मैंने बेहतरीन चार पेनी स्टॉक लाया हूं जो लगभग आपको 15 से 20 रुपए के भाव पे मिल रहे हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये नहीं है कि मैंने बोला आप लोगों को पूरा आंख बंद करके इन्वेस्टमेंट करना है, आप लोगों को खुद से भी प्रॉपर रिसर्च एनालिसिस करना है। जो भी आपके फाइनेंशियल एडवाइज़र ब्रोकर है उनसे कंसल्ट करिए, then उसके बाद ही यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करिए दोस्तों, ठीक है। और इन्वेस्टमेंट भी ऐसा नहीं कि सब में एक एक लाख, दो दो लाख, तीन तीन लाख लगा दिए दोस्तों, कुछ चुनिंदा क्वांटिटी खरीदिए, सौ, दो सौ, तीन सौ, मैक्सिमम पाँच सौ क्वान्टिटी। देखिए पेनी स्टॉक रहता ही एक रिस्की, ठीक है। मान लीजिए कि अगर वो चल गया तो आपकी किस्मत बदल देगा, अदरवाइज वो वहीं पर कंसोलिडेट करता रहेगा और आपको फर्स्ट एड कर देगा। तो जिसके लिए इन्वेस्टमेंट करना है सौ, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ क्वान्टिटी में इन्वेस्टमेंट करिएगा, इससे ज़्यादा आप लोगों के लिए सेहत के लिए अच्छी नहीं हो सकती है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले एक एक करके सभी कंपनियों की फाइनेंशियल कंडीशन जानते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को यही बोलूंगा, अगर आपने Profit guru channel को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा हो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों upstox और Angel broking का लिंक दिया है, वहाँ पर जाइए और ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वहाँ पर डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहली कंपनी का हम चलते हैं फाइनेंशियल कंडीशन जानने। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे ये कंपनी आपको ऑलरेडी बीएसई पे ही लिस्टेड मिलेगी, ठीक है, एनएसई पे नहीं है। कंपनी का मार्केट कैपिटल देखेंगे मात्र साढ़े नौ करोड़ का है, ठीक है। स्टॉक का पी अर्निंग रेशियो देखेंगे ये भी काफ़ी अच्छा है, zero point seven eight percent का, एक पेनी स्टॉक के लिए काफ़ी है। करेंट मार्केट प्राइस नौ रुपये चालीस पैसे, मतलब जितना मार्केट कैपिटल है उसके आसपास ही मार्केट ये घूम रहा है। बावन बिक का हाई, बावन बिक का लो देख सकते हो दोस्तों। बुक वैल्यू स्टॉक की सत्रह सत्ताईस रुपये सत्तर पैसे और फेस वैल्यू दोस्तों दस रुपये पर शेयर के हिसाब से, ठीक है। Then उसके बाद अगर हम देखते हैं कि कंपनी के नीचे जैसे कुछ कंपनी की कुछ अच्छी चीज़ें तो आप देख सकते हो, company is almost debt free, stock जो बुक अपने बुक वैल्यू से थोड़ी नीचे ट्रेडिंग कर रहा है। Company has deliver good profit growth, company ने लास्ट के पाँच साल में लगभग अट्ठाईस अट्ठावन परसेंट तक की यहाँ पर प्रॉफिट ग्रोथ दिखाई है। Company has good return on equity track ratio, company ने इक्विटी के अकॉर्डिंग तीन साल में लगभग साढ़े तीस परसेंट तक का रिटर्न दिया है। कंपनी के अंदर कुछ ऐसा भी लिखा है, कंपनी हैज़ हाई डेट, अगर देखें तो साढ़े तीन सौ डेज, मतलब दोस्तों यहाँ पर जो कंपनी कर्जा कम करती है वो लगभग एक साल के अंदर अपना कर्जा कम करती है। कंपनी प्रमोटर्स होल्डिंग डिक्रीज, ठीक है, तीन साल में करीबन चौदह परसेंट कंपनी ने अपनी प्रमोटर्स की होल्डिंग कम की है, ठीक है। यहीं देखते हैं अगर कंपनी का नाम है दोस्तों एक्विन ट्रेक, वो सॉरी एग्रीटेक लिमिटेड, ठीक है, एक्विन ट्रेक एग्रीटेक लिमिटेड। इस कंपनी का जो परफॉर्मेंस है दोस्तों मार्केट में वो हमें दिना दिन सुधरते हुए देखने को मिल रहा है। तो चलिए इसके शेयर का परफॉर्मेंस भी देखते हैं।
अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो एक्विन एग्रीटेक लिमिटेड का परफॉर्मेंस नौ रुपये चालीस पैसे पे मतलब सर्किट लगा के बंद हुआ है, मतलब ना तो इसमें अपसाइड का मूवमेंट हुआ है और ना ही डाउन साइड का मूवमेंट हुआ है। पाँच दिन का मूवमेंट देखेंगे तो देखिए पाँच दिन में ऊपरी लेवल से स्टॉक में लगभग इक्कीस परसेंट की गिरावट आ चुकी है। एक महीने की बात करता हूँ तो दोस्तों एक महीने में लगभग बत्तीस, साढ़े बत्तीस परसेंट की, छः महीने की बात करता हूँ तो छः महीने में यहाँ पर लगभग एक सौ सैंतीस परसेंट का मूवमेंट हुआ था, लेकिन यहाँ पर वो जो पूरी तेजी थी वो स्टॉक में पूरी खो दी है। पाँच साल की अगर मैं बात करता हूँ, पाँच साल में दोस्तों स्टॉक में आठ परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो देख लीजिए इस प्रकार का परफॉर्मेंस हो दोस्तों एक्विन एग्रीटेक लिमिटेड का। अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है सौ दो सौ क्वांटिटी इन्वेस्टमेंट करिए और दोस्तों खुश रहिए, ठीक है। ये है बेस्ट फर्स्ट पेनी स्टॉक आप लोगों के लिए। तो दोस्तों सेकंड कंपनी भी आपको बीएसई पे ही लिस्टेड मिलेगी, ठीक है। इक्कीस दशमलव चार करोड़ का कंपनी का मार्केट कैपिटल है। पी अर्निंग रेशियो देखेंगे काफ़ी शानदार तेरह दशमलव दस का। करंट मार्केट प्राइस इक्कीस रुपये का, बावन बिक का है, बावन बिक का लो देख सकते हो। बुक वैल्यू स्टॉक की ग्यारह रुपये नब्बे पैसे और डिविडेंड यील्ड भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। फेस वैल्यू स्टॉक की दोस्तों दस रुपये पर शेयर के हिसाब से। नीचे कंपनी का कुछ परफॉर्मेंस देखते हैं, जैसे company is almost debt free, मतलब कंपनी दोस्तों पूरी तरीके से डेट फ्री है। Stock is providing a good dividend yield, मतलब कंपनी दोस्तों साल भर में काफ़ी अच्छे अच्छा डिविडेंड भी देती है। कंपनी के अंदर दोस्तों कुछ भी नेगेटिव चीज़ हमें देखने को नहीं मिल रही है। कंपनी का नाम अगर मैं आप लोगों को बताता हूं, कंपनी का नाम है दोस्तों गोथी प्लास्टकॉन इंडिया लिमिटेड, ठीक है। एक प्लास्टकॉन कंपनी है जो मार्केट में काफ़ी अच्छा यहाँ पर इंप्रूवमेंट कर रही है दिना दिन। तो दोस्तों अपने लिए ये बेस्ट पेनी स्टॉक हो सकता है। ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, मतलब जो भी प्रॉफिट होता है, जो भी लॉस होता है, वो कंपनी अपने जेब से ही मैनेज करती है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम शेयर का परफॉर्मेंस देखते हैं गोदी प्लास्टकॉन इंडिया ठीक है लिमिटेड का, तो यहाँ पर देख सकते हो लास्ट ट्रेड में स्टॉक में करीबन हमें एक डेढ़ परसेंट की तेजी देखने को मिली थी, इक्कीस रुपये पे क्लोज हुआ है। पाँच दिन की अगर मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हो पाँच दिन में स्टॉक में लगभग साढ़े आठ परसेंट का मूवमेंट हुआ है। और यहीं एक महीने की अगर बात करता हूँ तो एक महीने में लगभग साढ़े साढ़े सोलह परसेंट तक का रिटर्न हुआ है। छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो छः महीने में स्टॉक में पिचहत्तर परसेंट का मूवमेंट हुआ है। यहीं पर अगर मैं पाँच साल की बात करता हूं तो दोस्तों पाँच साल में स्टॉक में लगभग एक सौ अट्ठावन परसेंट का मूवमेंट हुआ है। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो कंपनी दोस्तों मार्केट में काफ़ी पुरानी है, ठीक है, जिसका परफॉर्मेंस दिना दिन अब यहाँ पर सुधरते हमें देखने को मिल रहा है, जो पूरा अभी तक बारह साढ़े बारह सौ परसेंट का यहाँ पर मूवमेंट कर चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप दोस्तों गोदी प्लास्टकॉन इंडिया लिमिटेड को भी आप फोकस में रख सकते हो बेस्ट पेनी स्टॉक के रूप में, तो इनको वॉच लिस्ट में रखिए, ठीक है, सेकेंड पिक के रूप में। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो सेकंड कंपनी आपको एनएससी बीएसई दोनों पे लिस्टेड मिलेगी, ठीक है। मार्केट कैपिटल देखेंगे कंपनी का तो छः हज़ार नौ सौ इक्यासी करोड़ का है। पी अर्निंग रेशियो देखेंगे काफ़ी बेहतरीन पच्चीस दशमलव नौ का। करेंट मार्केट प्राइस तेरह दशमलव सात का, वो सॉरी तेरह रुपये सात पैसे का। बुक वैल्यू छः रुपये उनतीस पैसे। आप देखेंगे बावन बिक का है, बावन बिक का लो, स्टॉक का फेस वैल्यू एक रुपये पर शेयर के हिसाब से, मतलब काफ़ी बेहतरीन मार्केट कैपिटल लेके बैठी है कंपनी दोस्तों। नीचे कंपनी का परफॉर्मेंस देखते हैं तो ये कंपनी आप देखेंगे आपको देखने को मिल रही है दोस्तों कंपनी हैज़ रिडक्टेड डेट, मतलब कंपनी धीरे धीरे अपना कर्जा कम कर रही है, ठीक है। कंपनी साल भर में करीबन 40% तक का डिविडेंड देती है। कंपनी डेट पर से इंप्रूवमेंट कितना करती है, मतलब कर्जे से इंप्रूवमेंट कब करती है, करीबन 21 से 34 दिन में अपना कर्जा धीरे धीरे करके कम करती है, ठीक है। कंपनी के अंदर कुछ नेगेटिव चीज़ भी जैसे आप देख सकते हो, company has low deliver poor sales growth करीबन पास्ट के पाँच साल में। Company has low return on equity track ratio, मतलब इक्विटी के अकॉर्डिंग कंपनी ने साढ़े ग्यारह परसेंट तक का नेगेटिव रिटर्न दिया है तीन साल में, ठीक है। और कंपनी ने might be capitalisation in the interest cost, मतलब जो कंपनी की कॉस्ट है वो थोड़ी कम हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। कंपनी का नाम है दोस्तों ट्राइडेंट लिमिटेड। दोस्तों सबके स्टॉक मार्केट का मान के चल सकते हो बेस्ट पेनी स्टॉक इसका नाम ही जाना जाता है। इसके बारे में तो ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप तो इसके रग रग से वाकिफ होंगे दोस्तों। तो दोस्तों मैं इस स्टॉक का परफॉर्मेंस दिखाता हूँ लास्ट ट्रेड का, तो करीबन हमें इसमें सवा दो परसेंट की तेज़ी देखने को मिली थी, तेरह रुपये सत्तर पैसे पे स्टॉक क्लोज हुआ है। अगर मैं पाँच दिन की बात करता हूँ दोस्तों, स्टॉक में पाँच दिन में लगभग हमें डेढ़ परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल रही है। यहीं पर अगर हम देखते हैं एक महीने की, तो एक महीने में दस साढ़े दस परसेंट की, छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो स्टॉक में छः महीने में करीबन अस्सी परसेंट का मूवमेंट हुआ है। पाँच साल की अगर मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हो इस ऊपरी लेवल पर पाँच साल में लगभग स्टॉक में एक सौ चौरासी, एक सौ नब्बे परसेंट का स्टॉक में मूवमेंट हुआ है। तो दोस्तों आप उम्मीद बस पेनी स्टॉक से इतनी ही रख सकते हो, ठीक है, जो इसी प्रकार का आप लोगों को परफॉर्मेंस करके देंगे। तो थर्ड बेस्ट पेनी स्टॉक के रूप में इसको अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हो कम से कम इन्वेस्टमेंट के साथ, ठीक है। और इसको अपनी वॉच लिस्ट में रखिए, प्रॉपर रिसर्च एनालिसिस करिए, जो भी आप लोगों की क्वालिटी है दोस्तों रिसर्च करने की, उसी प्रकार से इनमें रिसर्च करके फिर इन्वेस्टमेंट करिएगा दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ये कंपनी भी दोस्तों आपको एनएसई बीएसई दोनों पे लिस्टेड मिलेगी। कंपनी का मार्केट कैपिटल मात्र नौ करोड़ का है, ठीक है। करेंट मार्केट प्राइस आप देख सकते हो दो दशमलव सॉरी दो रुपये पैंतीस पैसे का है। बुक वैल्यू दोस्तों स्टॉक की माइनस में देखने को मिल रही है, ठीक है। बावन बिक का है, बावन बिक का लो देख सकते हो। और फेस वैल्यू अगर देखेंगे तो दस रुपये पर शेयर के हिसाब से हमें फेस वैल्यू देखने को मिल रही है। उसी के बेसिस पे अगर कंपनी का कुछ अच्छी चीज़ें देखेंगे वो नहीं है, पूरी नेगेटिव चीज़ हमें देखने को मिल रही है कंपनी के अंदर, ठीक है। Company has low return track, company ने पुअर सेल्स ग्रोथ की है करीबन उनतीस तीस सॉरी बीस परसेंट की। और प्रमोटर्स होल्डिंग अगर देखें तो 0.13 परसेंट की यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग अभी कम हुई है, ठीक है। लिक्विडिटी देखें कंपनी के ऊपर तो 10 करोड़ की है दोस्तों। और प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर देखें तो डिक्रीज हुई दोस्तों चौबीस साढ़े चौबीस परसेंट की लगभग तीन साल के अंदर अंदर, ठीक है। तो ये कंपनी थोड़ी दोस्तों आप लोगों के लिए पेनी स्टॉक में ज़्यादा रिस्की हो सकती है और कंपनी का अगर इंप्रूवमेंट होता है तो प्रॉफिट भी उसी प्रकार के आप लोगों को देगी, ठीक है। इस, इस कंपनी का नाम है दोस्तों सिनकॉम सिनकॉम हेल्थ केयर लिमिटेड, मतलब ये भी एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है दोस्तों, एक मिड कैप कंपनी है जिसका जो परफॉर्मेंस है वो आगे आके अगर सुधर सकता है दोस्तों तो डेफिनेटली ये स्टॉक में भी हमें काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट जो है इसका सेल्स ग्रोथ है वो हमें सभी चीज़ें हमें सुधरते हुए देखने को मिलेगी दोस्तों।
और दोस्तों यहीं पर अगर हम इस स्टॉक का परफॉर्मेंस देखते हैं, ठीक है, लास्ट ट्रेड में इस स्टॉक में हमें सवा दो परसेंट की तेजी देखने को मिली है। लास्ट के पाँच दिन में अगर देखें तो स्टॉक में करीबन दो परसेंट की गिरावट आई है। एक महीने की बात करता हूँ तो दोस्तों एक महीने में स्टॉक में करीबन दो परसेंट की गिरावट है। छः महीने की बात करता हूँ, इस हायर लेवल पर छः महीने में स्टॉक में करीबन सवा दो सौ परसेंट का रिटर्न हुआ था, लेकिन ये यहाँ पर आते आते अट्ठासी परसेंट का ही बचा है। पाँच साल की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों ऊपरी लेवल से करीबन छियासठ परसेंट की गिरावट आई है स्टॉक में पाँच साल में, ठीक है। तो ये है दोस्तों फोर्थ स्टॉक, इसकी भी आप प्रॉपर तरीके से रिसर्च एनालिसिस करिए, टेक्निकल फंडामेंटल, देन उसके बाद ही कम से कम इन्वेस्टमेंट करके चलेगा। अब जो मैंने चारों स्टॉक दोस्तों आप लोगों को अपडेट किए, प्रॉपर तरीके से एनालिसिस करके अपडेट किए, ठीक है। तो अब मैं आप लोगों को यही बोलूँगा सौ, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ क्वान्टिटी से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करिएगा, क्योंकि आप लोगों को ज़्यादा रिस्क उठाना पड़ सकता है, ठीक है। अब अगर चल गए ये चारों स्टॉक आना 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 मतलब यहाँ पर फ्यूचर में, ठीक है, तो जिस प्रकार से उसको काफ़ी अच्छा रिटर्न आप लोगों को देके जाएंगे। तो मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि चारों कंपनी में इन्वेस्टमेंट करता है करना है तो सौ सौ क्वांटिटी करके चारों कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर दीजिए, ठीक है। तो ये थे चार बेस्ट पेनी स्टॉक जो आप लोगों को काफ़ी अच्छा मोमेंटम जनरेट करके दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम इस वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलेंगे, वीडियो पसंद आया दोस्तों प्लीज़ लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम डेली बेसिस पे इंट्राडे के टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।